हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है इस ऑनलाइन कोर्स में जिसमें हम RCC डिस्कस करने वाले हैं। RCC में हम लोग सबसे पहले आज बेसिक स्टडी करने वाले हैं जिसका नाम है इंट्रोडक्शन टू RCC. इस पर्टिकुलर टॉपिक को मैं हाफ एन आवर या पैंतालीस मिनट्स में कंप्लीट कर लूंगा। एंड इसमें हम लोग concrete और steel इनको हम लोग साथ में क्यों यूज कर रहे हैं, इनकी प्रॉपर्टीज क्या है और RCC का मतलब क्या होता है, ये सब डिस्कस करने वाले हैं। तो ये स्टार्ट करते हैं। So today we are going to discuss about introduction to R C C, that is reinforced cement concrete. ये particular course university exam point of view से या फिर पॉलिटेक्निक पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर हम RCC की बात करें तो RCC का मतलब होता है Reinforced Cement Concrete. RCC का मतलब क्या होता है? Reinforced cement concrete. जो भी पॉइंट्स मैंने आपके सामने लिखे हैं ना, आपको वो अपने कॉपी में नोट डाउन करना है। ऑलराइट, तो RCC का मतलब होता है Reinforced Cement Concrete, जिसमें concrete के साथ साथ हम लोग steel का इस्तेमाल करते हैं। इसका मतलब क्या हुआ, RCC के दो पार्ट्स है जिसके अंदर एक आता है concrete और एक आता है steel. ऑलराइट, ठीक है। So in which concrete is reinforced by steel bars, मतलब concrete को स्ट्रेंथन करने के लिए हम लोग steel का इस्तेमाल करते हैं। The poor tensile strength of concrete is improved by using steel as a reinforcement. अब आपको एक चीज पता रहना कंपलसरी है कि concrete टेंशन नहीं ले सकता, मतलब उसमें हल्का से भी टेंशन आता है ना तो वो क्रैक मारता है। तो क्रैकिंग को रोकने के लिए हम लोग steel का इस्तेमाल करते हैं। तो concrete की पुअर टेंसाइल स्ट्रेंथ को इंप्रूव करने के लिए हम लोग steel का इस्तेमाल करते हैं, जिसको हम लोग नाम देते हैं reinforcement. Steel is acting as a reinforcement. Alright, so concrete is poor in tension. To improve the tensile strength of the concrete, we are using steel as a reinforcement. अब आपका एक डाउट आएगा कि सर हम लोग concrete के साथ steel का क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं और कोई मटेरियल क्यों नहीं इस्तेमाल कर रहे हैं। Let us से मैं concrete के साथ एल्यूमिनियम क्यों नहीं यूज कर रहा, मैं concrete के साथ कॉपर क्यों नहीं यूज कर रहा। तो इसका एक स्पेसिफिक रीजन है बेटा। एक रीजन ये है, the coefficient of thermal expansion of steel and concrete is same. मतलब कोएफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपांशन जिसको हम बोलते हैं अल्फा concrete और अल्फा steel. अल्फा का मतलब होता है coefficient of thermal expansion, coefficient of thermal expansion. ये दोनों वैल्यू लगभग सेम है, वो होती है बारह इंटू टेन की power minus six per degree centigrade के आसपास। मतलब इन दोनों का जो स्ट्रेन है ऑलमोस्ट सेम है। अल्फा सेम होने की वजह से दोनों का स्ट्रेन क्या है, ऑलमोस्ट सेम है। इन दोनों मटेरियल में प्रॉपर कॉम्पैटिबिलिटी है, एक अच्छा बॉन्ड है।
और वो बॉन्ड किस वजह से डेवलप हो रहा है? इस कोएफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपांशन की वजह से डेवलप हो रहा है। तो concrete और steel का अल्फा का वैल्यू सेम होने की वजह से हम लोग concrete और steel को साथ में यूज करते हैं। Hence both materials are used together. So एक चीज याद रखना, इंटरव्यूज में पूछता है कि concrete और steel को हम लोग साथ में क्यों इस्तेमाल करते हैं, तो सिर्फ इतना बोलना कि कोएफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपांशन दोनों मटेरियल का लगभग सेम है, that is twelve into ten की power minus six per degree centigrade. इसीलिए हम लोग concrete को steel के साथ इस्तेमाल करते हैं और RCC का बनाते हैं, RCC को बनाते हैं। ऑलराइट, तो concrete, अब concrete क्या होता है? concrete होता है, हम सबसे पहले अभी डिस्कस कर रहे हैं concrete के बारे में, क्योंकि RCC के अंदर सबसे पहला मटेरियल कौन सा है? concrete है। अब concrete खुद कैसे बनता है? concrete बनता है मिक्सचर से, किसके किसके? Cement, sand, aggregate and water. Concrete को बनाने के लिए आपको cement, सैंड, एग्रीगेट और पानी की जरूरत होती है। मैंने आपके सामने ये cement का फोटोग्राफ दिया है, आपके सामने इमेज दिया है। cement आपको ग्रे कलर का दिख रहा होगा, cement is grey in colour, it is grey in colour. Alright, cement market में लोकली अवेलेबल रहता है, ठीक है, और लार्ज स्केल पे हम लोग cement का इस्तेमाल कर रहे हैं अपने कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में। तो cement यहाँ पर क्या करता है? cement यहाँ पर बाइंडिंग का काम करता है। It is a binder, it is a binding material. ये क्या करता है? चीजों को बाइंड करता है। It is a binding material. दूसरा, हम लोग सैंड का इस्तेमाल करते हैं, we make use of sand. Sand को हम लोग बोलते हैं कोर्स एग्रीगेट। सैंड को हम लोग बोलते हैं, सॉरी सैंड को हम लोग बोलते हैं fine aggregate. Sand is called as fine aggregate. अब सैंड क्या करता है? सैंड इसके अंदर वॉइड फिल करता है। It acts as a void filler, it is a void filler. Void मतलब खाली स्पेस, वॉइड का मतलब क्या होता है? Empty space. जो भी concrete के अंदर एम्प्टी स्पेस होती है ना, उसको फिल करने का काम किसका है? उसको फिल करने का काम सैंड का होता है, ठीक है। नेक्स्ट है एग्रीगेट। अब एग्रीगेट आपको नेचुरली मिलता है, ये जो भी खदान होती है हम लोग वहां से एग्रीगेट को एक्सट्रैक्ट करते हैं, उसको क्रश करते हैं और अपने कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में यूज करते हैं। तो ये आपका एग्रीगेट है, this is your aggregate, जिसको हम लोग हिंदी में गिट्टी बोलते हैं लोकल लैंग्वेज में, टेक्निकल लैंग्वेज में इसको बोलते हैं कोर्स एग्रीगेट, इसको बोलते हैं कोर्स एग्रीगेट। ये आपका तीसरा मटेरियल है। कोर्स एग्रीगेट क्या करता है? कोर्स एग्रीगेट आपके सिस्टम में स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है।
मतलब concrete में स्ट्रेंथ देने का काम किसका है? एग्रीगेट का है। तो cement एक बाइंडिंग मटेरियल है, सैंड वॉइड फिलर है, एग्रीगेट क्या करता है? स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है। चौथा एक टर्म है पानी, वाटर। आप देख रहे हैं इस cement के ऊपर मैंने पानी डालता आपको दिखाया। तो वाटर क्या करता है? वाटर चीजों को मिक्स करता है। It acts as a mixer, it will mix the ingredients. ये चीजों को मिक्स करता है या चीजों को लुब्रिकेट करता है। It acts as a lubricant, मतलब चीजों को मिक्स करना, उसको गीला करना, that is called as lubricant. तो मैंने आपको चारों का रोल बताया, cement, sand, aggregate and water का। अब जब हम लोग इनको मिक्स करते हैं तो हमें कुछ इस तरीके का concrete मिलता है। We get the concrete in this form. तो याद रखना concrete किससे बनता है? concrete बनता है cement plus sand plus aggregate plus water से। ठीक है, cement, concrete is made up of cement, sand, aggregate and water. तीनों का क्या रोल है मैंने आपको एक एक करके बता दिया है। अब कुछ बेसिक पॉइंट डिस्कस करते हैं concrete के बारे में। Let us discuss some basic points regarding concrete. तो concrete में लिखा है it is a brittle material. अब ब्रिटल का मतलब क्या होता है? जो अचानक से फेल हो जाता है उसको बोलते हैं ब्रिटल मटेरियल। अचानक से फेल होना मतलब क्या होता है? जैसे एक एग्जांपल ले लो चौक का। आप चौक को हल्का सा बेंड करो, आप चौक को बेंड करोगे वो टूट जाएगा। तो चौक क्या है, जो हम लोग ब्लैक बोर्ड पे लिखते हैं ना चौक से, वो भी एक तरह का ब्रिटल मटेरियल है। तो concrete भी क्या है, एक तरह का ब्रिटल मटेरियल है। ब्रिटल का मतलब होता है, ब्रिटल मटेरियल मतलब which fails suddenly, which fails suddenly, जो अचानक से फेल होता है ना उसको बोलते हैं ब्रिटल मटेरियल। ठीक है, which fail suddenly. It do not give, it do not give warning before failure, मतलब फेल होने के पहले वार्निंग प्रोवाइड नहीं करेगा। It do not give warning before failure. Okay, it is good in compression. अब इसकी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ बहुत अच्छी है। इसकी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ क्या है? बहुत अच्छी है। अगर आप इसको कंप्रेस करते हो ना तो ये बहुत ही अच्छा परफॉर्म करता है concrete. It is moderate in shear, मतलब shear capacity moderate है, मीडियम है। It is poor in tension. अब टेंशन का मतलब होता है खिंचाव। कोई भी सिस्टम में खिंचाव आना मतलब उसको बोलते हैं टेंशन आना। या अगर tension by force P, this is compression and this is tension. तो concrete की टेंसाइल स्ट्रेंथ बहुत ही पुअर है। मैंने आपको पहले स्लाइड में बताया था कि concrete की टेंसाइल स्ट्रेंथ बहुत ही पुअर है, इसके लिए हम लोग steel का इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पर concrete की टेंसाइल स्ट्रेंथ बहुत ही पुअर है। इसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ लगभग अप्रोक्सीमेटली वन टेंथ है।
वन टेंथ मतलब लगभग दस परसेंट के आसपास है। It is one tenth of the compressive strength of the concrete. ठीक है, जो concrete की टेंसाइल स्ट्रेंथ है वो ऑलमोस्ट वन टेंथ है of the compressive strength of concrete. एक लास्ट पॉइंट ये है इसमें कि compressive strength of the concrete एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है concrete की। मतलब concrete की कंप्रेसिव स्ट्रेंथ से ही हम लोग दूसरी प्रॉपर्टीज को इवैल्यूएट कर सकते हैं, उसको बोलते हैं कंप्रेसिव स्ट्रेंथ। ठीक है, अब let us से आप कोई घर बना रहे हैं, आप एक इंजीनियर है, अब आपने एक बिल्डिंग बनाई let us से एक concrete की, तो आप उसको बोलेंगे कैसे, आप उसको डेसिग्नेट कैसे करेंगे? तो उसके लिए ये आपके लिए पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है कि concrete को डेसिग्नेट किया कैसे जाता है। सो, याद रखना, concrete को डेसिग्नेट करने के लिए हम लोग उसमें जो मटेरियल है उसके जो भी प्रपोर्शंस है, प्रपोर्शन ऑफ इट्स इंग्रेडिएंट्स जो भी रहेंगे, और उसकी जो कंप्रेसिव स्ट्रेंथ है, आपको शायद इसमें नहीं दिख रहा होगा, एक सेकंड, इसकी जो कंप्रेसिव स्ट्रेंथ है उसके बेसिस पे हम लोग उसको डेसिग्नेट करेंगे। एक सेकंड बस। So concrete is designated based on the proportion of its ingredients. Ingredients मतलब concrete के अंदर हम लोग cement का इस्तेमाल करते हैं, सैंड का इस्तेमाल करते हैं, एग्रीगेट का इस्तेमाल करते हैं, तो उनका प्रपोर्शन कितना है और concrete की कंप्रेसिव स्ट्रेंथ कितनी है, उसके बेसिस पे हम लोग उसको डेसिग्नेट करते हैं। मान लीजिए मैं आपके सामने एग्जांपल ले रहा हूं कि मैंने एक बिल्डिंग बनाई, मैंने एक बिल्डिंग बनाई let us say M twenty concrete की। I have constructed a building of let us say M twenty concrete. तो ये बेटा यहाँ पे एम का मतलब होता है मिक्स, एम का मतलब होता है मिक्स। अब एम ट्वेंटी बोला तो याद रखना इसमें जो प्रपोर्शन होता है ना वो होता है one is to one point five is to three का। अब आप बोलेंगे सर ये क्या है, one is to one point five is to three का मुझे मतलब नहीं समझा। तो let us से मैं इसको और एलॉबरेट करता हूँ। One is to one point five is to three मतलब ये होता है, यहाँ पे वन का मतलब होता है cement, वन पॉइंट फाइव का मतलब होता है सैंड, थ्री का मतलब होता है एग्रीगेट। थ्री का मतलब क्या होता है, एग्रीगेट। मतलब अगर आपने एक गमेला, अब मैं वॉल्यूम के टर्म में बात कर रहा हूं, जैसे प्रैक्टिकल लैंग्वेज में बातें होती है ना, मैं वैसी बात करता हूं। cement अगर आप एक गमेला ले रहे हो तो उसका वन पॉइंट फाइव टाइम्स मतलब डेढ़ गमेला क्या लेंगे, सैंड ले लेंगे। उसका तीन गुना ज्यादा मतलब तीन गमेला क्या लेंगे, एग्रीगेट लेंगे। लोकल लैंग्वेज में बात करेंगे तो एक गमेला cement लिया तो डेढ़ गमेला सैंड लेना पड़ेगा, तीन गमेला एग्रीगेट लेना पड़ेगा। ये स्टैंडर्ड है, आपको याद रखना कंपलसरी है। ऑलराइट, तो एम ट्वेंटी concrete का प्रपोर्शन क्या है, one is to one point five is to three है। ऑलराइट, अब एक सेकंड में क्रॉस चेक कर लेता हूं। Yes, one is to one point five is to three है। ओके, अब आप बोलेंगे सर वो जो नंबर है ट्वेंटी उसका मतलब क्या होता है। अब ये जो नंबर है ट्वेंटी इसका ये मतलब होता है It is nothing but characteristic strength. इसको हम बोलते हैं characteristic strength of one fifty millimetre cube specimen cube specimen at the age of twenty-eight days, जिसको हम टेक्निकल लिखते हैं F C K, which is equals to twenty newton per mm square. This is twenty newton per mm square. अब concrete की कंप्रेसिव स्ट्रेंथ बोलो या कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ बोलो, बात एक ही है। हम लोग कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ किसकी बोल रहे हैं? one fifty millimetre cube specimen की at the age of twenty eight days, that is twenty newton per mm square. अब इसको समझने के लिए हमें आगे बढ़ना पड़ेगा। ये आपके सामने मैंने कुछ <clears throat> laboratory के फोटोज दिखाए हैं। हम लोग क्या करते हैं प्रैक्टिकली one fifty into one fifty into one fifty mm के क्यूब कास्ट करते हैं। one fifty into one fifty into one fifty mm का हमने क्यूब कास्ट किया, मतलब वो क्यूब में, ये आपको क्यूब दिख रहा होगा, this is the cube, ये क्यूब का एक मोल्ड है, इसमें हम लोगों ने concrete कास्ट किया है, concrete को भरा है। मान लो वो एम ट्वेंटी concrete है, कौन सा concrete है वो? एम ट्वेंटी concrete है। अब आप क्या करेंगे, इन इस इससे concrete आप बनाएंगे, इस मोल्ड में भरेंगे। जैसे ही concrete सूखता है ना कुछ घंटों में, तो आप उसको बाहर निकालेंगे तो ये आपका मोल्ड रहेगा, ठीक है, this is your cube. फिर आप क्या करते हैं, आप उन क्यूब्स को उठा के पानी के अंदर डालते हैं, we put those cubes in water. फिर आप उसको अट्ठाईस डेज तक के पानी के अंदर रहने देना, क्योंकि अट्ठाईस दिन तक के वो अपनी स्ट्रेंथ गवर्न करता है। concrete क्या करता है, अट्ठाईस दिन तक के अपनी स्ट्रेंथ गवर्न करता है, मतलब एब्जॉर्ब करता है। तो फिर आप इन क्यूब्स को अट्ठाईस डेज तक के पानी के अंदर रखेंगे, मतलब उसकी आप क्योरिंग करेंगे। पानी के अंदर रखना मतलब क्योर करना, क्योरिंग पीरियड। तो क्योरिंग पीरियड ऑफ concrete कितना है जो लेबोरेटरी में हम लोग लेते हैं, वो होता है अट्ठाईस डेज का, मतलब अट्ठाईस दिन तक के आपको पानी के अंदर उसको क्योर करना है। ऑलराइट, सो अट्ठाईस दिन तक क्योर किया एंड then वो क्यूब को बाहर निकाला अट्ठाईस दिन बाद, एंड then उस क्यूब को हमने कंप्रेशन टेस्टिंग मशीन, या आपने लेबोरेटरी में परफॉर्म किया होगा आपके कॉलेज में, इसको बोलते हैं कंप्रेशन टेस्टिंग मशीन। तो इस टेस्टिंग मशीन में हम लोगों ने क्या किया, हम लोगों ने उस क्यूब को उठा के इसमें डाला एंड इसकी हमने कंप्रेसिव स्ट्रेंथ चेक की, हमने इसकी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ चेक की। तो अट्ठाईस दिन बाद वो जो डेढ़ सौ एम एम क्यूब का स्पेसिमन था, डेढ़ सौ एम एम क्यूब का स्पेसिमन था, अट्ठाईस दिन के बाद उसको हमने सी टी एम में डाला और कंप्रेसिव स्ट्रेंथ चेक किया। मान लो वो एम ट्वेंटी concrete था तो उसकी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ कितनी मिलनी चाहिए, उसकी compressive strength twenty newton per mm square मिलनी चाहिए। That is called as M twenty. M मतलब होता है मिक्स, ट्वेंटी का मतलब होता है, यहां मैंने आपके लिए लिखा था characteristic strength of one fifty mm cube specimen. यहां पर one fifty mm cube specimen mention करना बहुत कंपलसरी है। अगर आपने मेंशन नहीं किया इसका मतलब आपके मार्क्स जा सकते हैं यहाँ पर। तो one fifty mm cube specimen at the age of twenty eight days कितना आने वाला है, वो आने वाला है twenty newton per mm square. एक बार फिर से बता देता हूं मैं, हमने क्या किया, इंडियन स्टैंडर्ड के हिसाब से डेढ़ सौ बाय डेढ़ सौ बाय डेढ़ सौ का क्यूब लिया, उसमें concrete को फिल किया। concrete जैसे ही सूख जाएगा हम उसको पानी के अंदर डाल देंगे अट्ठाईस दिन के लिए, एंड then अट्ठाईस दिन के बाद उसकी टेस्टिंग करेंगे। आप देख सकते हैं ये क्यूब्स पड़े हैं यहाँ पर, ये इसकी टेस्टिंग हो रही है लेबोरेटरी में। एंड जैसे ही वो क्रश हो जाएगा तो उसकी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ मुझे मिल जाएंगी, एंड उसकी स्ट्रेंथ कितनी मिलेगी एम ट्वेंटी की, वो मिलेगी twenty newton per mm square. Alright, similarly आप देख सकते हैं मैंने आपके सामने बहुत सारे एग्जांपल्स कॉपी किए हैं यहाँ पे, ये नेट से निकाला हुआ है। Let us say M five, जैसे एम फाइव है, एम फाइव concrete है, यहाँ पे एम का मतलब होता है मिक्स, फाइव का मतलब है उसकी characteristic strength five newton per mm square. आपको इसका प्रपोर्शन याद रखना कंपलसरी है आपके competitive exam point of view से। If you are preparing for competitive exam you have to remember these values. Okay, so वो होता है one is to one point five is to sorry one is to five is to ten. अगर आप M seven point five use कर रहे हैं तो वो होता है one is to four is to eight, M ten में one is to three is to six, M fifteen one is to two is to four, M twenty मैंने आपके सामने डिस्कस किया one is to one point five is to three, M twenty five होता है one is to one is to two का। ये आपके सारे नॉमिनल मिक्स है, these are called as nominal mix, इसको हम बोलते हैं nominal mix. Alright, so I hope आपको ये डेसिग्नेशन ऑफ concrete प्रॉपर्ली समझ गया होगा। मैं एक बार फिर से रिपीट करता हूं, concrete को डेसिग्नेट करने के लिए उसका प्रपोर्शन जो भी इंग्रेडिएंट्स का रखा है मैंने वो लगता है, और उसकी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ लगती है at the age of twenty eight days. मैंने आपके सामने एग्जांपल लिया एम ट्वेंटी का। हम लोग इस इन क्यूब्स को कास्ट करते हैं, पानी के अंदर रखते हैं अट्ठाईस दिन के लिए, एंड then अट्ठाईस दिन के बाद इसकी टेस्टिंग करते हैं कंप्रेशन टेस्टिंग मशीन में, एंड उसकी स्ट्रेंथ निकल के आती है। Let us say अगर मैंने एम ट्वेंटी बोला तो उसकी स्ट्रेंथ कितनी आएंगी, कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ वो आएंगी twenty newton per mm square. Alright, चलिए आगे बढ़ेंगे।
अब आपको एक एक चीज को कॉपी करना है, अगर आप कॉपी नहीं करेंगे तो आप चीजों को याद नहीं रख पाएंगे। So it is very important for you to note down all the things, alright, to make the proper notes. Next, अब concrete का स्ट्रेस स्ट्रेन ग्राफ कैसा बनता है वो देखते हैं। We have to draw the stress strain graph of concrete. ये आपका नया टॉपिक है इसका। यहाँ पे आएगा स्ट्रेस, यहाँ पर आएगा स्ट्रेन। तो concrete का स्ट्रेस स्ट्रेन ग्राफ कुछ इस प्रकार बनता है। The stress strain graph of concrete is somewhat like this. ऐसा कुछ बनता है concrete का स्ट्रेस स्ट्रेन ग्राफ। ये इसका पीक स्ट्रेस है, this is the peak stress, alright. So ये जो पीक है ना, ये पीक कहाँ बनता है? ये पीक को बनने के लिए जो स्ट्रेन लगता है ना, वो स्ट्रेन की वैल्यू होती है zero point double zero two. मैं एक बार फिर से बना देता हूँ अच्छे से, ऑलमोस्ट सेम ही वेरिएशन है। The graph is somewhat like this, ऐसा ग्राफ बनता है। ये पीक जो स्ट्रेस आता है ना, ये पीक स्ट्रेस आता है zero point double zero two के स्ट्रेन पे, एंड ये पीक स्ट्रेस जो आता है इसके बाद concrete में क्रैक्स बढ़ना स्टार्ट होते हैं एंड concrete फेल होना स्टार्ट होता है। तो यहाँ पे आपका concrete फेल हो जाएगा पूरा का पूरा, एंड यहाँ पे पीक स्ट्रेस मिलेगा। ये पीक स्ट्रेस की वैल्यू क्या रहेंगी? जैसे मान लो मैंने एम ट्वेंटी concrete को टेस्ट किया तो यहाँ पे मेरा एफ सी क्या आएगा, that is twenty newton per M M square. तो वो जो पर्टिकुलर आपको पीक स्ट्रेस मिला ना, पीक पॉइंट, वो आपका कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ है या फिर कंप्रेसिव स्ट्रेंथ आप बोल सकते हैं, ठीक है। So this is what the stress strain graph of concrete, this is the stress strain graph of concrete. ये जो पीक पॉइंट है आपको मिला है zero point double zero two के स्ट्रेन पे, ऑलराइट। ये ग्राफ भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है एंड ये ग्राफ हम लोग लेबोरेटरी में प्लॉट करते हैं। This is plotted in laboratory, alright. अब हम डिस्कस करने वाले हैं are sorry steel के बारे में। Now we are going to discuss about steel. हमने concrete के बारे में डिस्कशन कर लिया पूरा। concrete में हमने क्या क्या पढ़ा था? We discussed about the basic points in the concrete, like concrete एक ब्रिटल मटेरियल है, concrete की कंप्रेसिव स्ट्रेंथ बहुत अच्छी है, concrete की शियर स्ट्रेंथ मीडियम है, concrete की टेंसाइल स्ट्रेंथ बहुत ही पुअर है, उसकी tensile strength almost one tenth है ऑफ इट्स कंप्रेसिव स्ट्रेंथ, ये हमने पढ़ा। concrete को डेसिग्नेट कैसे करते हैं हमने वो पढ़ लिया, एंड then हमने concrete का स्ट्रेस स्ट्रेन ग्राफ भी प्लॉट कर लिया। अब हम पढ़ेंगे steel क्या होता है। अब steel का इस्तेमाल आज की तारीख में बहुत ज़्यादा इंडिया लेवल पे बोलो या वर्ल्ड वाइड लेवल पे बोलो, बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है steel का। सो, steel ही क्यों हम लोग यूज कर रहे हैं? क्योंकि steel एक तरह का डक्टाइल मटेरियल है। Steel is a ductile material. Ductile का मतलब क्या होता है मैं आपको आगे बताता हूँ। Steel is a ductile material and it is a factory product. अब steel कहाँ बनता है? steel बनता है फैक्ट्री में।
इसको बनाने के लिए हम लोग काफ़ी केयर लेते हैं, काफ़ी इसमें टेम्परेचर का कंट्रोल होता है एंड काफ़ी स्किल्ड इंजीनियर्स इसकी मैन्युफैक्चरिंग में इसकी मैन्युफैक्चरिंग में हेल्प करते हैं। इसके अंदर नब्बे परसेंट से ज़्यादा होता है आयरन। steel क्या होता है ना, steel के अंदर नब्बे परसेंट से ज़्यादा क्या होता है, आयरन होता है, आयरन। तो steel is made up of iron only. जो रिमेनिंग पाँच से दस परसेंट है उसमें आता है carbon, manganese, phosphorus, sulphur, nickel, chromium etcetera. तो इसमें steel के अंदर आयरन का कंपोजिशन मोर देन नब्बे परसेंट है, आपको याद रखना है। इसमें कार्बन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है, उसके साथ साथ मैंगनीज भी इसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। सो कार्बन, मैंगनीज, ये दो तीन नाम आपको याद रखने हैं जो steel के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। क्या रोल प्ले करते हैं हम आगे डिस्कस करने वाले हैं। नेक्स्ट, अब मैंने आपको बोला कि steel क्या है, एक तरह का डक्टाइल मटेरियल है। डक्टाइल मटेरियल का मतलब ये होता है a material a material which can be which can be rolled in thin wires. ऐसा मटेरियल जिसको मैं थिन वायर में रोल कर सकता हूं, जिसकी पतली पतली तार बन सकती है, उसको बोलते हैं डक्टाइल मटेरियल। अब तार से इसका कोई मतलब नहीं है, हमको मतलब किससे है, अगर हम अपना घर बना रहे हैं तो डक्टाइल मटेरियल क्यों इस्तेमाल करना चाहिए, हमको वो समझना इंपॉर्टेंट है। तो steel एक डक्टाइल मटेरियल होने की वजह से, steel is a ductile material, इसका बेनिफिट क्या है? इसका बेनिफिट ये है कि steel एक ऐसा मटेरियल है जो फेल होने के पहले बहुत ज़्यादा डिफॉर्म करता है, फेल होने के पहले बहुत ज़्यादा इलोंगेट करता है, फेल होने के पहले बहुत ज़्यादा रोटेट होता है एंड काफ़ी लंबे समय बाद जाके फेल होता है। मतलब अचानक से फेल नहीं होगा, ये फेल होने में बहुत लंबा समय लेगा एंड काफी काफी आपको इंडिकेशंस देगा कि वो फेल होने वाला है एंड then उसके बाद वो फेल होता है। So steel is a ductile material, it undergoes it undergoes large deformations large deformations before failure. ये फेल होने के पहले आपको बहुत ज्यादा डिफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है, ठीक है। It will not fail suddenly, wording में ध्यान देना, it will not fail suddenly, ये सडनली फेल कभी नहीं होने वाला। concrete क्या था ना, concrete सडनली फेल करता, बट steel कभी भी सडनली फेल नहीं करेगा। It will undergo large deformation, deformation मतलब बहुत ज्यादा एलोंगेट होगा एंड then बाद में फेल होगा। It will not fail suddenly. It will give warning, it will give warning before failure. ये आपको फेल होने के पहले, फेलियर होने के पहले काफी वार्निंग प्रोवाइड करने वाला है एंड then बाद में जाके फेल होगा। मान लो अगर आपके बिल्डिंग में steel फेल होने वाला है, तो अगर steel फेल होता है ना तो steel बेंड होना स्टार्ट करता है, steel बेंड होगा, नीचे वो आपके concrete का टुकड़ा फेंक देगा, it will split the concrete, वो concrete फेंकेगा। आपको एक इंडिकेशन मिल जाएगा कि आपके ऊपर जो भी concrete है या भी स्लैब है वो अभी उसमें steel फेल होने वाला है। तो steel एक आपको इंडिकेशन प्रोवाइड करता है कि वो फेल होने वाला है, इसीलिए मैं उसको बोलता हूँ डक्टाइल मटेरियल। steel क्या है बेटा? Steel is a ductile material, ये वर्ड याद रखना। और concrete क्या था? Concrete was a brittle material, concrete is a brittle material. Concrete suddenly fail होता है, suddenly failure is observed. Concrete में सडन फेलियर मिलता है, steel में सडन फेलियर नहीं मिलता, steel लंबे समय बाद जाके फेल होता है। ऑलराइट, अब steel के कुछ ग्रेड्स हैं। steel का सबसे पहला ग्रेड है F E two fifty. F E क्यों? क्योंकि इसके अंदर आयरन है, तो एफ ई को हम लोग बोलते हैं आयरन। टू फिफ्टी का मतलब होता है mild steel. F E two fifty है मतलब वो माइल्ड steel है, it is called mild steel. So F E का मतलब होता है आयरन, टू फिफ्टी का मतलब क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। F E two fifty is also called as plain steel, इसको हम लोग प्लेन बार भी बोलते हैं। यहाँ पे टू फिफ्टी का मतलब होता है कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ, कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ या फिर yield stress, yield stress of steel वो होता है two fifty newton per mm square. मतलब steel का जो यील्ड स्ट्रेस है, एफ वाई बोलते हैं उसको, वो होता है two fifty newton per mm square. ये बहुत ही टेक्निकल लैंग्वेज है, that is yield stress एक मटेरियल की प्रॉपर्टी है। मतलब यहाँ पे आपका मटेरियल यील्ड होना स्टार्ट होता है, आपके मटेरियल्स के जो पार्टिकल्स है वो अलाइन होना स्टार्ट होते हैं, तो उसको हम लोग बोलते हैं यील्ड पॉइंट, जिसके करस्पॉन्डिंग स्ट्रेस मिलता है आपको यील्ड स्ट्रेस। तो यील्ड स्ट्रेस हम लोग डिजाइनिंग में बहुत ज्यादा इस्तेमाल करते हैं, RCC या फिर steel की डिजाइनिंग में। तो मेल steel, माइल्ड steel क्या होता है ना, ये एक प्लेन बार होता है। प्लेन बार का मतलब होता है इसकी जो सरफेस है स्मूथ सरफेस है, it has smooth surface. So F E two fifty बोला मतलब इसका यील्ड स्ट्रेस कितना, टू फिफ्टी। याद रखना एफ ई टू फिफ्टी को हम लोग माइल्ड steel बोलते हैं, F E two fifty is called as mild steel. Alright, next है F E four one five. अब F E four one five को हम लोग बोलते हैं H Y S D bar. क्या बोलते हैं इसको? एच वाई एस डी, मतलब high yield, high yield strength deformed bar, इसको हम बोलते हैं high yield strength deformed bar. इसका यील्ड कैपेसिटी कितना है, वो है चार सौ पंद्रह न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। मतलब F E four one five का जो यील्ड स्ट्रेस है, यील्ड कैपेसिटी बोलो, वो कितनी है, four one five newton per mm square है। इसका सरफेस होता है rough, it has rough surface. ये हम लोग कभी कभार टी एम टी बोलते हैं इसको, T M T, T M T का फुल फॉर्म लिख लेना कॉपी में। इसको बोलते हैं थर्मोमैकेनिकल ट्रीटमेंट, इसको बोलते हैं thermomechanical, thermomechanically treated bar, thermomechanical treatment या फिर ट्विस्टेड बार से कुछ बोलते हैं, thermomechanically treatment treated bar, thermomechanically mechanically treated bars. Okay, इसमें करोजन लगने के चांसेस कम होते हैं। एफ ई फाइव हंड्रेड बोला तो फाइव हंड्रेड का मतलब होता है यील्ड स्ट्रेस कितना हो जाएगा, एफ वाई ये हो जाएगा पाँच सौ newton per M M square, it is five hundred newton per M M square. So तीन ग्रेड मैं आपको बताया, F E two fifty, F E four one five, F E five hundred. F E two fifty का मतलब होता है माइल्ड steel. माइल्ड steel में जो प्लेन बार होता है वो it is a plain bar, it has smooth surface. And F E two fifty बोला मतलब उसका जो यील्ड स्ट्रेस है two fifty newton per mm square आने वाला है। F E four one five का yield stress four one five newton per mm square है। एफ ई फाइव हंड्रेड का yield stress five hundred newton per mm square है। ऑलराइट, सो I hope यहां तक आपको क्लियर है। नेक्स्ट, अब आप देख सकते हैं आपके सामने फिगर। हम लोग माइल्ड steel आज की तारीख में यूज नहीं करते RCC में। If you talk about R C C, we do not make use of mild steel because mild steel क्या है, एक तरह का प्लेन बार है, it is a plain bar. इसकी सरफेस क्या है, एकदम स्मूथ है, it has smooth surface, it has smooth surface. Alright, इसकी सरफेस बहुत ही स्मूथ है, जिसकी वजह से concrete और steel में प्रॉपर बॉन्ड डेवलप नहीं हो पाता था, इसलिए हम लोग माइल्ड steel का इस्तेमाल अभी कम कर दिए। अभी माइल्ड steel मैन्युफैक्चर होना बंद हो गया। ऑलराइट, अब ये है आपका higher grade of steel, that is T M T bar जिसको बोलते हैं, जिसमें F E four one five हो गया या एफ ई फाइव हंड्रेड बोला, फाइव हंड्रेड हो गया। These are called H Y S D बोलो, एच वाई एस डी या फिर टी एम टी बार बोलो इनको, एक ही बात है। इनका यील्ड स्ट्रेंथ ज्यादा है चार सौ पंद्रह पाँच सौ, इनका सरफेस थोड़ा सा रफ है, the surface of these bars are rough. So आप देख सकते हैं इसके सरफेस में ऐसा दिया हुआ है, इनके सरफेस में ऐसा लगा हुआ है, ऑलराइट, तो इनको हम बोलते हैं corrugations, we call it corrugations. आप देख सकते हैं यहाँ पे करुगेशंस लगी हुई है, these are called corrugations. Okay, तो इन करुगेशंस की वजह से concrete और steel में अच्छा खासा बॉन्ड डेवलप होता है एंड concrete इससे सॉरी इसमें जो RCC का मटेरियल बनता है वो एकदम लॉन्ग लास्टिंग बनता है, ड्यूरेबल बनता है, इसमें स्ट्रक्चर को स्ट्रेंथ मिलती है, concrete और steel में अच्छा बॉन्ड बनाता है। Alright, so this was all about the grades of steel. तीन grades, F E two fifty, four one five, five hundred, आपको याद रखना कंपलसरी है। एफ ई टू फिफ्टी को बोलते हैं mild steel, four one five और फाइव हंड्रेड को हम लोग बोलते हैं H Y S D बार, या फिर इसका कलेक्टिवली एक नाम है डिफॉर्म्ड बार। क्या बोलते हैं इसको? डिफॉर्म्ड बार बोलते हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे। अब steel का स्ट्रेस स्ट्रेन ग्राफ कैसा बनता है देखते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे एफ ई टू फिफ्टी की। एफ ई टू फिफ्टी का ग्राफ कैसे बनता है पहले वो समझ लेते हैं, एंड then हम लोग F E four one five का प्लॉट करेंगे। सो let us से मैं प्लॉट कर रहा हूं पहले यहाँ पे स्ट्रेस, यहाँ पर स्ट्रेन। तो एफ ई टू फिफ्टी का ग्राफ समवॉट ऐसा बनता है, this is the graph of F E two fifty, ठीक है। So this is O, this is A, B, C, D, this is E, this is F. So इसमें एफ ई टू फिफ्टी की बात कर रहा हूं मैं, that is mild steel. ये ग्राफ है माइल्ड steel का, this is the graph of mild steel. अब ग्राफ हॉरिजॉन्टली जितना आगे जाएगा, हॉरिजॉन्टली अहेड, जितना ये आगे जाएगा उतना समझ लेना डक्टिलिटी अच्छी है, उतनी क्या अच्छी है, डक्टिलिटी अच्छी है। ग्राफ का horizontal movement, stress strain graph की बात कर रहा हूं मैं, ग्राफ का हॉरिजॉन्टल मूवमेंट ये दिखाता है कि आपकी डक्टिलिटी अच्छी है, ठीक है, डक्टिलिटी is good. ध्यान देना इसमें ये जो सी पॉइंट है इसके करस्पॉन्डिंग जो स्ट्रेस मिलता है ना, इसके करस्पॉन्डिंग जो स्ट्रेस मिलता है उसको बोलते हैं यील्ड स्ट्रेस, उसको बोलते हैं यील्ड स्ट्रेस, जिसकी वैल्यू आती है two fifty newton per mm square. And जो ऊपर वाला पॉइंट है ई, इसके करस्पॉन्डिंग जो स्ट्रेस मिलता है उसको बोलते हैं अल्टीमेट स्ट्रेस, उसको बोलते हैं अल्टीमेट स्ट्रेस। ये ग्राफ एक्चुअली आपने स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल में डिटेल में स्टडी किया है, हम बस उसको रिवाइज कर रहे हैं। ऑलराइट, तो F is a breaking point, यहाँ पे आपका मटेरियल ब्रेक हो जाएगा, F is called breaking point. And सी डी आपका एक प्लास्टिक जोन है, मतलब यहाँ पे आपका मटेरियल परमानेंट डिफॉर्मेशन शो कर रहा है, आपका मटेरियल अभी प्रॉपर एलोंगेशन शो करने वाला है, ठीक है। एंड इसको बोलते हैं strain hardening zone, strain hardening zone, and इसको बोलते हैं strain softening zone, strain softening zone. अब ये ग्राफ आपने ऑलरेडी पढ़ लिया है, बस हम लोग इसको एक बार रिवाइज कर रहे हैं। तो एफ ई टू फिफ्टी बोलो या माइल्ड steel बोलो, इसका ग्राफ ऐसा बनता है। याद रखना एफ ई टू फिफ्टी की डक्टिलिटी सबसे ज्यादा होती है, F E two fifty has maximum ductility. यहां मैं लिख रहा हूं आपके लिए, F E two fifty has maximum ductility. आप बोलेंगे सर डक्टिलिटी का मतलब क्या होता है? डक्टिलिटी का आप हाल फिलहाल के लिए मतलब ये समझ लो कि टेक्निकली इसका परसेंटेज स्ट्रेन ज्यादा है, या परसेंटेज इलोंगेशन बोल लो, परसेंटेज इलोंगेशन क्या है, ज्यादा है, percentage elongation is more, okay, याद रखना। So F E two fifty बोला, उसका yield stress two fifty newton per mm square होता है। इसकी डक्टिलिटी बहुत ज्यादा होती है, मतलब जो इसका स्ट्रेन होता है ना वो लगभग अठारह से बीस परसेंट का स्ट्रेन होता है इसके पास। It has a strain of almost eighteen to twenty twenty two percent का इसका स्ट्रेन होता है, which is a very good strain. इसका स्ट्रेन बहुत अच्छा है। ऑलराइट, तो ये बन गया हमारा माइल्ड steel का स्ट्रेस स्ट्रेन ग्राफ। इसमें एक खासियत है, इसका जो यील्ड पॉइंट है आपको प्रॉपरली सी पॉइंट पे मिल गया। एक last F E four one five और फाइव हंड्रेड का मैं स्ट्रेस स्ट्रेन ग्राफ प्लॉट कर रहा हूं। इनका ग्राफ ऐसा बनता है, this is stress, this is strain. तो इसका ग्राफ कुछ इस प्रकार बनता है। Let us से ये ग्राफ है, एक सेकंड, ये F E four one five का है एंड ये F E five hundred graph है। This is the graph of F E four one five and this is the graph of F E five hundred. जैसे जैसे ग्रेड बढ़ता है ना, वैसे वैसे उसका हॉरिजॉन्टल सॉरी उसका जो वर्टिकल एक्सिस है, उसका जो वर्टिकल ऑर्डिनेट है वो बढ़ रहा है, ठीक है। अब आप बोलेंगे सर इसमें यील्ड पॉइंट कैसे निकालेंगे, ठीक है, how to find the yield point. तो इसका यील्ड पॉइंट निकालने के लिए let us से मैं F E four one five की बात कर रहा हूँ। F E four one five का अगर आपको यील्ड निकालना है तो यील्ड पॉइंट इसमें मिलता नहीं है। मैं वो ग्राफ वापस ड्रॉ कर लेता हूँ।
This is a stress strain graph. इसका यील्ड पॉइंट निकालने के लिए, let us say ये F E four one five है, इसका यील्ड पॉइंट निकालने के लिए आपको यहाँ पर स्ट्रेन लेना पड़ेगा zero point double zero two का, ठीक है। अब ग्राफ का जो इनिशियल पोर्शन है वो ऑलमोस्ट स्ट्रेट लाइन है ये वाला, तो इसके पैरेलल स्केल को रख के एक ऐसी लाइन खींचना पैरेलल में। ये जो पॉइंट मिलेगा आपको, this point is called as F Y, that is yield stress. इसको बोलते हैं यील्ड स्ट्रेस। टेक्निकल भाषा में इसका एक और नाम है, इसको बोलते हैं प्रूफ स्ट्रेस। क्या बोलते हैं इसको? प्रूफ स्ट्रेस बोलते हैं, ठीक है। तो F E to fifty में आपको एक यील्ड पॉइंट प्रॉपर दिख रहा था ग्राफ में, F E four one five और F E five hundred में वो यील्ड पॉइंट नहीं दिखता। वो नहीं दिखता तो अपने को उसको लोकेट करना पड़ता है। तो लोकेट करने के लिए हम लोगों ने क्या किया, हम लोगों ने zero point double zero two का स्ट्रेन मार्क किया। यहाँ पर we have marked a strain of zero point double zero two and इस लाइन के पैरेलल हमने एक लाइन खींची ऐसी, this is line which is parallel to the curve, and then हमने क्या किया, हमने इस पॉइंट पे लाके इसको यहाँ पे इंटरसेक्ट कराया। तो ये जो पॉइंट मिला हमको, इसको बोलते हैं यील्ड स्ट्रेस, या फिर इसका नाम है प्रूफ स्ट्रेस। तो इसका प्रूफ स्ट्रेस कितना आ रहा है, वो आ रहा है चार सौ पंद्रह newton per mm square. So this is how to how we get the yield point of F E four one five and five hundred. और एक चीज याद रखना कि F E five hundred का ग्राफ इसके ऊपर बनेगा, मतलब ऐसा बनेगा ऊपर, ठीक है। तो हम यहाँ पे इसमें नहीं करते हैं, बस F E four one five और फाइव हंड्रेड ग्राफ उसके ऊपर बनता है, आप उसको आपको उतना याद रखना, ठीक है। तो मैं एक बार प्रॉपरली ड्रॉ कर लेता हूँ यहाँ पर अच्छे से। यहाँ पे स्ट्रेस आ गया, यहाँ पे स्ट्रेन आ गया, ये F E four one five का ग्राफ हो गया और ये F E five hundred graph हो गया। This is F E four one five और ये ग्राफ है एफ ई फाइव हंड्रेड का। ऑलराइट, सो इस तरीके से आप इसका ग्राफ प्लॉट कर सकते हैं। एक मिनट में अच्छे से ड्रॉ कर लेता हूँ उसको। F E four one five ले लो इसको एंड इसको आप एफ ई फाइव हंड्रेड ले लो, ठीक है। This is F E five hundred. तो फोर वन फाइव का ग्राफ थोड़ा नीचे बनेगा और फाइव हंड्रेड का सबसे ऊपर बनेगा। इन दोनों का यील्ड पॉइंट निकालने का तरीका ये है, zero point double zero two का स्ट्रेन लेना आपको एंड then parallel line खींचनी है। इसको बोलते हैं ऑफसेट मेथड।
Offset method of locating of locating yield stress, of locating yield stress. तो आपको ग्राफ सिर्फ याद रखना है, पॉलिटेक्निक स्टूडेंट्स को ये ग्राफ नहीं याद रखा RCC में तो भी चलता है, ठीक है, बट बीई स्टूडेंट्स को ये ग्राफ याद रखना बहुत कंपलसरी है। Alright, so this is all about the material which we studied in this particular chapter. हमने concrete की बात की, हमने steel की बात की। इसके नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे introduction to limit state method, जो भी इसके डिजाइनिंग के मेथड्स है, हम लोग इसके बारे में बात करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.